जय हिंद साथियों, Navodaya Stars Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं patwari extension से संबंधित। जैसा कि आप सभी को पता होगा, हाल ही में patwari भर्ती का जो है ज्वाइनिंग अलॉट किया गया है, डिस्ट्रिक्ट अलॉट किए गए हैं और ज्वाइनिंग दी गई है। तो मेरे काफ़ी सारे भाई बहनों के कमेंट आ रहे थे कि सर हमें जैसे मेरी बीएड रनिंग चल रही है या किसी की एमए चल रही है या कोई गवर्नमेंट जॉब में ऑलरेडी है, तो वो extension चाह रहे थे, यानी कि कुछ छूट चाह रहे थे ज्वाइनिंग में, यानी कि हमें लेट ज्वाइन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, इससे संबंधित। तो जो उनकी इंक्वायरी थी उससे संबंधित ये वीडियो है। तो extension से संबंधित जितने भी मेरे भाई बंधु है patwari या किसी भी गवर्नमेंट जॉब में आप extension चाहते हो ज्वाइनिंग से समय, तो इस वीडियो को पूरा देखना, ये आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो गवर्नमेंट जॉब से संबंधित सभी प्रकार के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये एक कार्यालय आदेश है जो पंद्रह सात दो हज़ार बाईस कार्यालय भू प्रबंधक आयुक्त राजस्थान जयपुर द्वारा जारी किया गया है। ये extension से संबंधित है patwari के, ठीक है। ये patwari प्रतियोगिता परीक्षाओं में अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति हेतु राजस्व मंडल राजस्थान अजमेर के जो ये आपको नियुक्ति दी गई थी उसका बायोडाटा दिया गया है। और यहाँ पर जो ज्वाइनिंग आवंटित जाकर दिनांक अठारह सात को उपस्थिति देने हेतु निर्देशित किया गया है, यानी कि आपको अठारह को ज्वाइनिंग के लिए आपको जो निर्देश मिले हुए हैं वो यहाँ डिटेल दी गई है। फिर यहाँ देखो आप, चयनित अभ्यर्थियों द्वारा अतिरिक्त कार्यग्रहण अवधि विस्तार यानी जो extension हेतु प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया गया है। तो ये जो एप्लीकेशन दी गई है उनके द्वारा, तो उन्हें अनुसरण में अभ्यर्थियों द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन पर विचार किया जाकर निम्नलिखित अभ्यर्थियों को दिनांक आठ सात दो हज़ार बाईस से उनके नाम के सम्मुख अंकित अवधि तक कार्यग्रहण अवधि विस्तार की स्वीकृति प्रदान की गई है। यानी कि आपको जो ये लिस्ट में जितने भी बंदे हैं उनको extension दिया गया है। तो इन्होंने extension किस प्रकार लिया है इस बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो जैसे पहले मैं बता दूं, ये लिस्ट है, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप जाकर इस लिस्ट में डाउनलोड कर कर अगर आपने extension लिया है तो चेक कर लेना कि भाई आपको extension मिला है या नहीं मिला है। जैसे पहले हम देखेंगे, ये जैसे ये एक बंदा है, मेरिट नंबर इसके नौ सौ चौहत्तर है, ये इसके रोल नंबर है, इसका नाम है अभिमन्यु शर्मा, ये इसके पिताजी का नाम है अर्जुन लाल, ठीक है। फिर इसने रीज़न क्या लिखा है, यानी कि extension क्यों लिया है, बीएड, यानी कि इसके बीएड चल रही इस वजह से। और कितना extension मिला है इसको, सात एक दो हज़ार तेईस तक, यानी कि सात एक दो हज़ार तेईस के बाद इसे ज्वाइन करना ही है किसी भी हाल में। अगर ये ज्वाइन नहीं करता है तो इसके जो आदेश है ज्वाइनिंग के वो निरस्त कर दिए जाएंगे। इस प्रकार ये जितने भी बंदे हैं, जैसे दो नंबर पर ये है, ये अशोक है, इसके पिताजी का नाम है, और इसने भी सात दस दो हज़ार बाईस तक extension लिया है। क्यों लिया है, क्योंकि इसके एल एल बी चल रही है, ठीक है। ये रीज़न दे रखे हैं कि भाई बंदों ने extension क्यों लिया है, इस कारण देखो अधिकतर ये इसके बीएड, इसके एल एल बी, ये गवर्नमेंट सर्वेंट है ऑलरेडी, इसके बीएड बीएड बीएड, यानी कि बीएड धारी ज़्यादा हैं जिनके बीएड चल रही है वो। और ये इस तरफ दे रखा है कि भाई आपको कितना extension दिया गया है, ये सात एक दो हज़ार तेईस तक, यानी कि लिस्ट देखा जाए तो सात एक दो हज़ार तेईस तक ही extension मिला है, ठीक है। इस प्रकार से ये लिस्ट है पूरी जिन्हें extension दिया गया है। अब extension की बात की जाए, या नीचे ये देख लो एक बार, उपरोक्त वर्णित अभ्यर्थियों को निर्देशित किया जाता है कि कार्यग्रहण अवधि विस्तार की समाप्ति के पश्चात आवंटित प्रशिक्षणशाला में उपस्थित प्रस्तुत करना अनिवार्य है, यानी कि जो आपको सेंटर अलॉट हुआ है वहाँ आपको ज्वाइनिंग करनी अनिवार्य है जैसे ही आपका extension खत्म होता है, ठीक है। इनके पटवार प्रशिक्षणशाला के आवंटन आवेदक पृथक से जारी किए जाएंगे, यानी कि अभी जो जारी मतलब जारी हुए हैं उसमें नहीं, आपको अलग से वापस आपकी जो ट्रेनिंग होगी उसके आपको आदेश पृथक जारी अलग से जारी किए जाएंगे, तो उसकी अपडेट भी हम दे देंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब पर ठीक है। कर, अगर कार्यग्रहण करने की स्थिति में इनके नियुक्ति आदेश नियमानुसार निरस्त कर दिए जाएंगे। अगर बाद में आप विस्तार अवधि के बाद भी कार्यग्रहण नहीं करते हो तो आपके नियुक्ति आदेश है वो निरस्त कर दिए जाएंगे। अब मैं आपको बता देता हूँ कि extension किस प्रकार ले सकते हैं। Extension लेने के लिए जैसे मैंने पहले ही आपको बताया था कि भाई जब आप डिस्ट्रिक्ट में डीवी के लिए जाओ वहाँ आप एक एप्लीकेशन देना और अपना रीज़न लिख देना कि सर निम्न कारणों से मैं इतने दिन की छूट चाहता हूँ ज्वाइनिंग में, तो आपको उस समय extension दे दिया जाएगा। तो जितने भी भाई बंधु ने मेरे बात मानी थी उन्होंने एप्लीकेशन दी साथ में डीवी के समय, तो उन्हें ये extension दे दिया गया है जिसकी ये लिस्ट है। तो अब अब भी आपके पास मौका, अगर आप extension चाहते हो तो जहाँ आपने डीवी कराया था वहाँ जाए और इस प्रकार का जो एक परफॉर्मा है एप्लीकेशन लिख कर दे कि भाई मुझे ये कारण है, जैसे बीएड चल रही है इस वजह से, या आपके जो भी है गवर्नमेंट सर्वेंट हो, तो जितना भी है उस वक्त तो आप extension की उनसे डिमांड करें एप्लीकेशन लिख कर, वो ज़रूर आपको extension देंगे। और आखिरी extension देखोगे तो आप ये सात एक दो हज़ार तेईस तक ही मिले, इससे ज़्यादा आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो इतना आपको मिल सकता है, अभी ये मिल रहा है वही काफ़ी है आपके लिए, यानी कि आपकी जो डिग्री रनिंग चल रही है वो कंप्लीट हो सकती है। तो आप एक एप्लीकेशन परफॉर्मा तैयार करें और जहां आपने डिस्ट्रिक्ट में डीवी कराए हैं वहां जाकर सबमिट करा दें। या कल आपकी जो जैसे अठारह को आपकी ज्वाइनिंग है तो कल आप वहां जाए, अपना परफॉर्मा लेके जाए, एप्लीकेशन साथ ले जाए और उन्हें बोले कि सर हमें extension की आवश्यकता है, तो वो आपको extension जारी करने के लिए आप आगे निर्देशित करेंगे। और अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी और आपके कोई डाउट है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।